तो हेलो एन वेल्कम दूस्टों का फिर सब सभी का बहुत बहुत वेलकम आज की से नई वाली वीडियो के अंदर तो आज की वीडियो आप लोग थमनेल और टैटल देखकर के समझेगे तो फाइनली आज 23 अक्टूबर जैसा कि मैंने आप लोगो बताया था कि 23 अक्टूबर लोगो सीखना है कि इसमें कौन-कौन सी वैपन है या फिर अपने टीमेट को कैसे रीकॉल करना है तो इसके उपर मैंने पूरी प्रॉपर वीडियो बना दिये तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोनों वीडियो के तो आप लोग बहां से जाकर करके उन वीडियो को देख बाकि इदर से हम लोग देखेंगे एक क्विक रिव्यू की कैसा पेलोड मोड पफजी मोबेल में हम लोगो मिल रहा है तो अभी मैं आ चुका हूँ इस पॉन आइलेंड पर और आप लोगो दिखा जेता हूं तो इस पॉन आइलेंड पर तो कुछ भी चेंज अभी नहीं कि टावर जहां से आप लोग अपने टिमेट को दुबारा से रीकॉल कर सकते हो अगर आप लोग ओटीमेट किल हो जाता है तो आप लोग उसकी क्रेट के पास जाना है 120 सेकंड के अंदर और और वहाँ से उसका एक आईडी कार उठाना है कम्यूनिकेशन टावर के पास अगर आप लोगो यह पूरा का पूरा स्टार्टिंग से समझना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है वहाँ से जागर के वीडियो देख लो कि कैसे आप लोग अपने टीम मेट को रिकॉल कर सकते हो मतलब हर जगा पर हर जगा पर आप लोगो यह मिल जाएंगे मतलब सभी जगा पर अभी तक जहा भी मैं गया हूँ इस्पेशली इनके लिए एक इनकी जगा बनाई गई है वहाँ पर इनको रखा गया बाकि आप लोगो यह रोड वगयरा पर भी देखने के लिए मिल जाएंगे तो मैं सबसे पहले चलता हूँ मिलिटरी बेस और आप लोगो सबसे पहले एक हेलिकॉप्टर का ही रिव्यू दे देता हूँ तो जैसे कि आप लोग देख सकते हूँ मैं फिलाल उतर चुका हूँ हेलिकॉप्टर के बिल्कुल पास मिलिटरी बेस में सी बिल्डिंगे बिल्कुल पीछे की तरफ इसको रखा गया और आप लोग जब भी आओगे तो आप狗ो हेलिकॉप्टर के पास कुछ ग्रेनेट, लाउन्चर वगेरा या फिर आप लोग को MPG तो ये सारी की सारी चीज़े आप लोगो मिल जाेंगी तो गयिसलिक का है तो इसको गयिस जैसे हमारा noirmal जोइस्टिक रहती है वैसे ही रखेगे बागी काईज आप लोग इधर Ascend और Descend का Option मिलेगा जिससे की क्या होगा कि Ascend से तो ये उपर जाएगा ठीक है Ascend से और नीचे आएगा वो Descend से आएगा बागी काईज हेलिकॉप्टर को चलाने के लिए नहीं कि आप लोग कोई पाइलेट की जरुत होगी आप लोग इसको easily चला पाऊगे मैं भी इसको एकदम अराम से चला रहा हूँ जोयस्टिक से आप लोग इसको left right up down मतलब इधर से up down नहीं कर सकते हो लेकिन हाँ आप लोग आगे पीछे left right ये सब चीज़े कर सकते हो बागी जो ये side में option मिल रहे हैं आप लोगो ascent और descent के इससे आप लोग इसको उपर और नीचे कर सकते हो ठीक है कितनी आप लोगो height रखनी है इसकी वो चीज़ आप लोग इधर से कर सकते हो पर आप लोगो एक चीज़ और बता जेता हूं guys अगर मानलो आप लोग इसको ले करके जा रहे हो और आप लोगो पर enemy fire कर देता है तो आप लोग मतलब क्या करोगे आप लोग ये सोचते होगी कि आप लोग अगर उपर से गिरोगे आठ seat देखने के लिए मिल रही है आप लोग जो teammate है वो अंदर चार बैट जाएंगे और उसके बाद में अगर उनको fire करना होगा न तो वो जैसे दो left में extra है और दो right में extra है तो guys उन पर बैट करके आप लोग जो teammate है या फिर आपको अगर fire करना है तो आप लोग वहाँ बैट करके easily fire कर पाऊगे इस दर से आप लोग ऐसे ऐसी जगा पर जा पाऊगे helicopter की मदद से जहां आप लोग आज से पहले कभी गए ही नहीं होगे तो सारी की सारी जगा देख लेना कि कितना अच्छा view आप लोगो मिलता है बागी इस वीडियो में सिर्फ इतना ही बागी मैंने सारी चीज़े पहले ही बता रखे कैसे आप लोगो teammate को recall करना है communication tower का क्या use है ID card आप लोगो कहां से मिलेगा क्योंकि जो communication tower है वो आप लोगो से ID card मांगता है जब भी आप लोग tower के पास जाते हो तो वो ID card कहां से मिलेगा आप लोग वीडियो को देख लेना recall वाली मैं नीचे link description में दूंगा उस वीडियो की तो गैस मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप लोगो confusion ना हो किसी भी चीज़ की